हेलो दोस्तों, आज बात करते हैं starter के बारे में। ये जो सामने देख रहे हैं आप, ये फ्यूज़ का बेस है। ये फ्यूज़ का बेस है। इसके अंदर सिंगल फेस की सप्लाई लेने के बाद में आउट की जाएगी आगे के प्रोसेस के लिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। इस फ्यूज़ के बेस में आप जो ये आगे सामने एक नॉब देख रहे हैं, जहाँ पे आर टी एटीन लिखा हुआ है, ये एक मॉडल है। थर्टी टू एम्पियर की कैपेसिटी का ये बेस है। हालांकि कंट्रोल के लिए ओनली टू एम्पियर और सिक्स एम्पियर मैक्सिमम चलेगा, ठीक है। ये बेस में अंदर एक फ्यूज़ रहता है। वो फ्यूज़ कैसा रहता है मैं आपको अगले स्लाइड में दिखाता हूँ। ऐसा फ्यूज़ रहता है एक टू एम्पियर का या वन एम्पियर का एक फ्यूज़ रहता है। इससे ज़्यादा की ज़रूरत है नहीं, फाइव एम्पियर भी मैक्सिमम है, ये ओनली सैंपल के लिए ये फ्यूज़ रहता है उसमें। ओके, अगले स्लाइड में देखेंगे यहाँ पर ओवरलोड रिले है जिसको ओ एल आर कहते हैं, ओ एल आर। यहाँ पर आप देखिए एक जगह लिखा हुआ है रीसेट और एक जगह लिखा हुआ है स्टॉप। स्टॉप में क्या है, अगर मोटर रनिंग कंडीशन में है और कुछ आपको अब, अब नॉर्मल लग रहा है तो यहाँ से आप प्रेस करेंगे तो भी स्टॉप हो जाएगा। अदरवाइज़ इन केस ट्रिप हो गया है, ओवरलोड रिले एक्टिव हो गया है, तो आप यहाँ पे रीसेट को दबाएंगे, प्रेस करेंगे जो ब्लू वाली है, तो ये हो जाएगा। ओ एल आर क्या है, ये एक्चुअली थर्मल ओवरलोड रिले है, गर्म होने पर ही ये एक्टिव होता है। मतलब इसके अंदर में कॉन्टेक्टर के थ्रू सप्लाई आके आगे डायरेक्ट मोटर को जाएगी और जैसे ही मोटर में आ, कुछ हाई एम्पियर लेगा, कैपेसिटी से ज़्यादा लेगा, तो अंदर में एक प्लेट होती है कॉपर की, वो आपस में टच हो जाएगी और जो आ, नीचे लिखा हुआ एन सी, एन सी में सप्लाई देके और एन सी से दूसरी एन सी से आउट करके हमारा स्टॉप स्विच को जाता है, वो कट हो जाएगा। और उसमें से अगर हम चाहें तो एक एन सी में फिर भी सप्लाई रहेगी तो उससे हम दूसरे एन ओ को सप्लाई देके और उससे उठा करके हम ट्रिप के लिए हम देते हैं। बेसिकली ट्रिप के लिए कि वो ट्रिप का सिंबल बताए, ट्रिप का इंडिकेटर वो उस टाइम में ऑन हो जाएगा और मोटर हमारी चलनी बंद हो जाएगी और ट्रिप का इंडिकेटर शो करेगा। उसके बाद आगे चलेंगे, ये रही ओवरलोड रिले की बात। आगे चलेंगे, यहाँ पर ये स्टॉप स्विच है, बेसिकली इसको पुश बटन कहते हैं और इसमें टाइप्स अलग-अलग होते हैं। एक होता है एन ओ, एक होता है एन सी। स्टॉप के लिए एन सी रहता है क्योंकि हमेशा यहाँ से सप्लाई पास करती है और आगे के लिए जाती है स्टार्ट के लिए जाती है, स्टार्ट पुश बटन के लिए। लेकिन आपको जब भी स्टॉप करना होगा, आप वन टाइम इसको एक बार प्रेस करेंगे, सप्लाई आगे के लिए कट अप हो जाएगी और उतने में ही वो कॉन्टेक्टर नीचे आ जाएगा, फिर से दोबारा ऑन नहीं होगा जब तक आप ग्रीन वाली पुश बटन नहीं प्रेस करेंगे। आगे मैं आपको शो कर रहा हूँ वो ये रही ग्रीन वाली, ये एनओ होता है। इसमें एक तरफ सप्लाई रहती है, आगे की तरफ पास नहीं होता, आपको प्रेस करना होता है। तो यहाँ पर एक अलग सा ड्राइंग होता है, यहाँ पर एक अलग ही वायरिंग होती है। इसमें जो इन है ना सप्लाई, वो इन से एक दूसरे उठा करके एक अलग सा लूप कॉन्ट्रैक्टर के ऑक्सिलरी कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर एनओ में दिया जाता है। उसका एनओ का आगे वाला पॉइंट उठा करके फिर से कॉइल के अंदर में दिया जाता है और एक इस पुश बटन के आगे से भी जाके कॉइल में जाता है। आप जैसे ही यहाँ पे प्रेस करेंगे, सप्लाई कॉइल में जाएगी, कॉन्टेक्टर होल्ड हो जाएगा। जैसे ही होल्ड होगा, बस एक्सिलरी कॉन्टेक्टर जो है वो भी नीचे जाएगा। तो जो उसमें एनओ में हमने पहले सप्लाई दिया हुआ है वो एनओ अभी एनसी हो जाएगा और एनसी होने के बाद में उसका भी एक आगे का लूप कॉन्टेक्टर में कॉइल में है। तो इस बटन को आप दबा के एक बार ऑन जैसे करेंगे, बस उधर से उधर जो सप्लाई है ना एनओ वाला, वो एनसी बन के डायरेक्ट कॉन्टेक्टर को सप्लाई दे देता चला जाएगा। आप इसको छोड़ देंगे, सप्लाई यहाँ से कटअप भी हो जाएगी, फिर भी आपका जो है कॉन्टेक्टर होल्ड रहेगा, क्योंकि उसमें एक दूसरे थ्रू से सप्लाई गई है और एनओ में दिया दिया हुआ था और वो अभी एनसी हो गया। उसको स्टॉप सिर्फ एक ही कर सकता है, ये जो उससे भी पहले स्टेप में है स्टॉप स्विच, इसको जैसे आप प्रेस करेंगे सप्लाई कट हो जाएगी, उसके बाद में मोटर बंद हो जाएगा, कॉन्टेक्टर ऊपर आ जाएगा। आगे चलते हैं, ये सेलेक्टर स्विच है। सेलेक्टर स्विच में आप देख रहे हैं ज़ीरो, ज़ीरो मतलब ऑफ, एक नंबर में ऑटो, दो नंबर में हैंड, या हैंड और ऑटो किसी में भी दे सकते हैं, मतलब ऑटो और मैनुअल। यहाँ पर एक होता है point common, C O M, common में सप्लाई डालनी है। एक उठा करके अगर आपको एक नंबर ऑटो रखना है एग्जांपल, तो यहाँ से उठा के डायरेक्ट कॉन्टेक्टर में देना है और कॉन्टेक्टर के कॉइल में। तो जैसे ही आप एक नंबर पे करेंगे डायरेक्ट चलेगा, कोई झमेला नहीं, कोई बटन दबाना नहीं। और जैसे ही आप दो नंबर पे करेंगे यानी मैनुअल, तो फिर से आपको ये जो बटन है ग्रीन वाली, यहाँ से प्रेस करके आपको ऑन करना होगा, ठीक है। उसके बाद में जी अगला है ये हमारा कॉन्टेक्टर। ये कॉन्टेक्टर में आप देखिए यहाँ पर ए वन लिखा हुआ है एक तरफ और एक तरफ लिखा हुआ है ए टू। तो ए वन में सप्लाई कॉयल की, ए टू में न्यूट्रल, यहाँ से आप दे देंगे, ये कॉयल के लिए है। इसके बाजू में देखिए एक और है, ऊपर वाले जो पॉइंट्स हैं, ऊपर के तीन और नीचे के तीन जो छोटे छोटे सिल्वर कलर वाले, यहाँ पे लिखा हुआ है एक एन ओ, एक एन सी, एक ए वन। ए वन वाला कॉयल का सप्लाई, एन सी वाला नॉर्मल क्लोज और एन ओ का मतलब नॉर्मल ओपन। हम जो बात कर रहे थे कि ग्रीन वाले पुश बटन से एक सप्लाई डायरेक्ट हमें यहाँ पे देनी है, वो देनी है एनओ में। एनओ में ऊपर से दीजिए या नीचे से, कहीं से भी, ये इसको उठा करके कॉयल में डाल दीजिए फेस की साइड में। और जैसे ये कॉन्टेक्टर नीचे की तरफ दबेगा उस टाइम में एनओ एन सी हो जाएगा और सप्लाई आपका कॉयल में कंटिन्यू मिलेगा। आप अगर पुश बटन, ये ग्रीन वाली पुश बटन को छोड़ भी देते हैं तब भी आपको सप्लाई वहाँ से मिलती रहेगी और कॉन्टेक्टर चालू रहेगा जब तक ये ब्लैक, ये रेड वाला को एक बार प्रेस ना करें, यानी मेन जो सप्लाई कट करेगी वो फाइनली रेड करेगी। ठीक है जी, रेड करने की वजह से ये हर तरफ से सप्लाई कट करेगा और उसके बाद से वापस से फिर वही प्रोसीजर, या तो आप सेलेक्टर स्विच से ऑन करिए या तो फिर आप ग्रीन पुश बटन से करिए। उसके बाद में आगे देखिए फाइनल ड्राइंग है जिसमें ये पूरी कंप्लीट बनी हुई है कंट्रोलर कंट्रोल, लेकिन इसमें एक चीज़ की कमी है, वो है ग्रीन और रेड इंडिकेटर और P F R phase failure relay कहते हैं उसको, वो इसमें चीज़ में नहीं लगी हुई है, या M P R D two और भी कई तरह के रिले लगाए जाते हैं। इसमें सेलेक्टर स्विच नहीं है, इसमें एक और चीज़ नहीं है। अगर आप इसको कैसे चलाना चाहते हैं, मतलब पानी टंकी में भरना है और जब फुल हो गई टंकी और उस टाइम में बंद करना है, तो उसके लिए आपको फ्लोट स्विच लगानी होगी। तो फ्लोट स्विच लगाने के लिए आपको सेलेक्टर स्विच से ऑटो से उठा करके फ्लोट स्विच में देनी। फ्लोट स्विच का एक दूसरा पॉइंट जो एनओ होता वो उठा करके कॉयल में देना है कॉन्ट्रैक्टर के। जैसे ही पानी भरेगा फ्लोट स्विच पानी में ऊपर उठेगा उठेगा तो उसके अंदर एक गोली होती है, शीशे जैसा भारी सा गोली होती है, उसके अंदर एक स्विच भी होता है। तो जैसे ही फ्लोट स्विच ऊपर उठेगा वो गोली आकर के उस स्विच के बटन पे दबेगी और जैसे ही दबेगी बस यहाँ पे सप्लाई पास हो जाएगी और एक हो है कि पास हो जाएगी और एक है कि कट हो जाएगी। तो जो पास हो जाएगी सप्लाई वो आ जाएगी आपका टंकी फुल होने के लिए एक अलग से, मान लीजिए कि इंडिकेटर लगा दिया आपने, या तो फिर हाई लेवल लगा दिया या फिर लो लेवल लगा दिया, आपके ऊपर है कि आप उसको यूज़ कैसे करते, पानी भरने के लिए, लिए या खाली करने के लिए। और एक होता है ऑफ़, तो ये दो चीज़ हैं। ठीक है जी, आ, या तो उसको रन के लिए यूज़ कर लीजिए या तो फिर उसको ऑफ़ में कर लीजिए। तो इस तरीके से फ्लोट स्विच है। दूसरा ये है आप टाइमर पे लगा सकते हैं, डिजिटल और एनालॉग टाइमर पे, कि आपको एक एक घंटे पे पंप को ऑन करना ऑफ़ करना ऑटोमेटिकली, तो उसके लिए आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और है आ, आपको आ, कहीं और किसी सेंसर के थ्रू करना है, फ़्लो के लिए करना है, फ़्लो मेंटेन करने के लिए यानी प्रेशर मेंटेन करने के लिए, तो आप प्रेशर स्विच का यूज़ कर सकते हैं। उसमें कितने प्रेशर कितने केजी पे और बार पे आपको सेट करना है, उसमें छोटे-छोटे स्विच होते हैं, आप उससे कम और ज़्यादा कर सकते हैं। मतलब अगर आपने दो केजी के प्रेशर पे कर दिया लाइन को सेट, दो केजी से जैसे प्रेशर ड्रॉप हुआ प्रेशर स्विच ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा और सप्लाई पास करके आपके कॉन्टेक्टर के कॉयल में आएगी और जैसे कॉन्टेक्टर चालू होगा आपका मोटर चालू हो जाएगा।
तो यही था प्रोसीजर। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। ये तो एसएलडी है, ओनली सिंगल लाइन ड्राइंग है ये, और इसमें पूरा मेंशन नहीं है क्योंकि Star Delta का कनेक्शन इतना आसान नहीं है, और वो भी ये DOL है, ओनली डायरेक्ट ऑनलाइन, जो बहुत इजी और बहुत सिंपल है, तो ऐसा है। और Star Delta बहुत बड़ा चीज़ है, उसको हम ऐसे नॉर्मली वीडियो पे समझाना भी बड़ा मुश्किल होगा। तो आगे और बात करेंगे, Star Delta के भी बारे में बात करेंगे, DOL के भी बारे में और डीपली बात करेंगे। इसके लिए कैसे टाइमर फिक्स करते हैं, कैसे इसको फ्लोट स्विच लगाते हैं। बेसिकली आज का पर्पज़ यही था कि सबको ये मालूम चले कि इसको कहते क्या है, क्या-क्या नाम है उन, इन चीज़ों के। ठीक है जी, तो यही था आज का वीडियो। फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thank you.